Hello and welcome to KeN InFinite. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे फंडामेंटल राइट्स के राइट टू इक्वालिटी के बारे में, जो कि Article 14 से लेकर Article 18 तक कवर करता है। तो इसका पहला आर्टिकल है Article 14, जो बोलता है the state shall not deny to any person equality before the law और the equal protection of the laws within the territory of India. देखिए, जो Article 14 है ये दो चीज़ से डील करता है, पहला तो इक्वालिटी बिफोर लॉ एंड दूसरा इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। अब देखिए, जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है ये एक नेगेटिव कंसेप्ट है और इसको इंग्लैंड से लिया गया है। यहाँ पर इसको एविडाइसी अपना book the Constitution of England में रूल ऑफ लॉ के नाम से दिया था, ठीक है। अब देखिए, जो रूल ऑफ लॉ का कंसेप्ट है ये इंडियन Constitution में हम लोग दो जगह देखते हैं, एक तो प्रियम्बल में देखते हैं as a equality of status and opportunity, और दूसरा इसको हम लोग Article 40 में देखते हैं as a equality before law, ठीक है। अब जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है ये बोलता है कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए on the basis of status and opportunity. किसके बेसिस पे? Status and opportunity. सभी लोग लॉ के सामने इक्वल हैं, ठीक है। और आप लोग सुने भी होंगे मूवी में बोलता है कि कानून अंधा होता है, तो क्या कानून सचमुच अंधा होता है? नहीं। इसका मतलब, इसका मतलब है कि लॉ के सामने सब बराबर है, कोई रैंक, कोई पोजीशन, कोई पावर सुप्रीम नहीं है, लॉ के सामने सब बराबर है। ये बोलता है इक्वालिटी बिफोर लॉ, ठीक है। आपको समझ में आया यहाँ तक? अब चलते हैं इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ पर। तो देखिए, जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है ये एक पॉजिटिव कंसेप्ट है जिसको अमेरिकन Constitution से लिया गया है। ये बोलता है like must be treated as like, unlike must not be treated as like, ठीक है। जिसका मतलब है, मान लीजिए एक 10 साल का बच्चा है जो जाने अनजाने में मर्डर कर देता है, और एक 25 साल का लड़का जो जानबूझकर किसी को मार देता है, तो मर्डर का पनिशमेंट है हैंग टिल डेथ। तो क्या यह सही रहेगा कि हम 10 साल के बच्चे को भी और 25 साल के, 25 साल का जो लड़का है उसको दोनों को फांसी पर चढ़ा दें? नहीं। सेम आप निर्भया केस में भी देख लीजिए, उसमें एक जुवेनाइल था, मतलब 18 साल से बिलो एज का था, तो क्या हुआ, उसको फांसी हुआ? नहीं हुआ। उस समय जो उसके लिए मैक्सिमम पनिशमेंट जो प्रेस्क्राइब था वो दिया गया, और बाकी सारा लोग जो 18 साल से एबव थे तो वो सबको जो मैक्सिमम पनिशमेंट जो फांसी था वो दिया गया। तो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ जो है ये बोलता है कि हमें रीजनेबल डिस्क्रिमिनेशन करना चाहिए। क्या? हमें रीजनेबल डिस्क्रिमिनेशन करना चाहिए, और इसी को बोलते हैं इंटेलिजिबल डिफरेंशिया। समझ में आया? इसी को बोलते हैं इंटेलिजिबल डिफरेंशिया। और इंडिया में ये पावर जज के पास है, वो डिसाइड करेंगे केस टू केस कि कौन इक्वालिटी बिफोर लॉ है एंड कौन इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है, ठीक है। अब देखिए, इंडिया में ये दोनों कंसेप्ट ज़रूरी क्यों हैं? तो इंडिया में ये दोनों कंसेप्ट ज़रूरी है। अगर मान लीजिए कि इक्वालिटी बिफोर लॉ नहीं रहता तो क्या होता? तो अगर इक्वालिटी बिफोर लॉ नहीं रहता तो एनार्की का सिचुएशन हो जाता, जंगल राज हो जाता। मतलब अगर कोई भी पॉलिटिशियन या कोई भी पावरफुल पर्सन कोई क्राइम करता तो वो बार-बार बच जाता। ठीक उसी तरह अगर इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ नहीं होता तो हम 10 साल का बच्चा को भी फांसी देते और 25 साल का लड़का को भी फांसी देते, कोई रीजनेबल डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता। इसलिए हमारे फाउंडिंग फादर्स ये दोनों कॉन्सेप्ट को हमारे Constitution में डालें ताकि सब कुछ बैलेंस में रहे। तो समझ में आया आपको equality before law and equal protection of law. तो अब चलते हैं आगे। तो नेक्स्ट है एक्सेप्शन। तो इसका देखिए Article 14 का कुछ एक्सेप्शन भी है। तो इसका पहला एक्सेप्शन है प्रेसिडेंट और गवर्नर को Article 361 में इम्यूनिटी मिला हुआ है। अगर वो अपने ऑफिशियल कैपेसिटी में कोई ऑर्डर साइन करते हैं तो उसके लिए उनको कोर्ट में कोई जवाब नहीं देना होगा। मतलब जब प्रेसिडेंट एंड गवर्नर अपना ऑफिस संभाल रहे होंगे तो वो कोर्ट के कटघरे में जज के सामने खड़ा नहीं हो सकते हैं, ठीक है। अब देखिए कि Article 361 जो है इसको हम लोग बाद में डिटेल में करेंगे अपकमिंग लेक्चर्स में, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए कि अब देखिए कि कुछ डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी भी है, जैसे यूएसए का कोई भी एम्बेसडर इंडिया के कोर्ट के कटघरे में नहीं खड़ा हो सकता है। अगर मान लीजिए यूएसए का कोई भी एम्बेसडर इंडिया में क्राइम करता है तो उसको इंडिया के लॉ के हिसाब से सज़ा नहीं मिलेगा, उसको अपना कंट्री भेज दिया जाएगा, वहाँ पर जो पनिश-, पनिशमेंट प्रेस्क्राइब है उस क्राइम के लिए वो दिया जाएगा। सेम है इंडिया का एम्बेसडर के लिए भी जो फॉरेन कंट्री में डिप्लॉयड है, ठीक है। फिर देखिए मिलिट्री ऑफिसर्स के लिए भी कुछ इम्यूनिटी है, वो लोग का भी अपना एक मिलिट्री ट्राइब्यूनल होता है जहाँ पर उनका केस चलता है, वो लोग भी ये आम कोर्ट के कटघरे में नहीं खड़ा हो सकते हैं। तो समझ में आया। अब देखते हैं लैंडमार्क केस को। तो देखिए पहला लैंडमार्क केस है Maneka Gandhi versus the Union of India, जिसमें बोला गया कि अगर कोई भी एक्ट से Article 14 वायलेट हो रहा है तो Article 19 एंड Article 21 भी वायलेट होगा, और अगर Article 19 वायलेट हो रहा है तो Article 14 एंड 21 भी वायलेट होगा, और अगर Article 21 वायलेट हो रहा है तो सेम Article 14 एंड 19 भी वायलेट होगा। और इसी को बोलते हैं हम लोग golden triangle of Indian Constitution, जिसके मदद से कोई भी इंडिविजुअल्स का राइट को फुल प्रोटेक्शन मिलता है from the state, society and others, ठीक है। अब दूसरा केस देखते हैं EP Royappa versus state, state of Tamil Nadu का, ठीक है। इसमें बोला गया कि Article 14 का मेन ऑब्जेक्टिव है principle of natural justice and reasonable, reasonableness का, रीजनेबलनेस को इस्टेब्लिश करना, ठीक है। तो principle of natural justice and reasonable discrimination establish करना इसका मेन ऑब्जेक्टिव है। इस केस में बोला गया EP Royappa versus state of Tamil Nadu के केस में, ठीक है। और इसमें बोला गया कि अगर कोई भी लॉ आर्बिट्ररी है तो वो इक्वालिटी को वायलेट करेगी ही करेगी, ठीक है। तो ये बोला गया इसमें EP Royappa versus state of Tamil Nadu के केस में।
तो अगर आपको देखिए अभी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न होता है equality before law and equal protection of law कि ये कहाँ से लिया गया है, तो देखिए सिंपल सा ट्रिक है कि इक्वालिटी बिफोर लॉ जो है इसमें बी आता है, ठीक है, तो बी से ब्रिटेन हो जाएगा, तो ये ब्रिटेन से लिया गया है, और बाकी जो बच गया वो अमेरिकन से लिया गया, अमेरिका से लिया गया इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ठीक है। तो इस ट्रिक के मदद से आपको अब कंफ्यूजन नहीं होगा। तो अब देखते हैं Article 14 से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को। तो पहला क्वेश्चन है the concept of rule of law is given by, कौन दिया था रूल ऑफ लॉ का कंसेप्ट? तो ऑप्शन है James Madison, King John, A V Dicey, Edward Jenner. तो सही ऑप्शन है एवी डाइसी, ठीक है। फिर दूसरा क्वेश्चन है Article 14 permits classification but prohibits class legislation, but classification must not be arbitrary was hold by Supreme Court in which case? मतलब क्या हुआ कि Article 14 परमिट करता है क्लासिफिकेशन करने के लिए for the welfare of the people but prohibits class legislation, मतलब प्रोहिबिट नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है। तो ये कौन सा केस में बोला गया था? तो ये केस था अनवर अली सरकार वर्सेस स्टेट ऑफ बंगाल, इसी में बोला गया कि आप रीजनेबल डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 है right to equal protection of law is provided in which article, ये कौन सा आर्टिकल में प्रोवाइड किया गया है? तो Article 13, Article 14, Article 19, Article 21। तो ये Article 14 में प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे आप सही कर लीजिएगा, यहाँ ऑप्शन ए दिया गया है लेकिन सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 है the expression equal protection of law in Article 14 of the Indian Constitution has been taken from, कहाँ से लिया गया है? तो देखिए इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है, तो यहाँ पे देखिए इसमें बी तो नहीं है, तो बी से नहीं है तो ब्रिटिश तो होगा नहीं, उसके बाद ऑस्ट्रेलियन का तो सवाल ही नहीं उठता है, तो बच गया अमेरिकन Constitution, तो ये अमेरिकन Constitution से लिया गया है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which one of the following cases the new concept of doctrine of equality that is protection against arbitrariness was propagated by Justice P N Bhagwati. कौन सा केस में बोला गया था कि प्रोटेक्शन अगेंस्ट आर्बिट्रेरीनेस, ठीक है। तो ये केस था E P Royappa versus state of Tamil Nadu, इसी में बोला गया था। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट आर्टिकल के साथ। Till then thank you and good bye.